नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ शिखा और स्वागत करती हूँ आप सभी का DD RAJASTHAN के खास कार्यक्रम Insey milye में। मंजिल उन्हीं को हासिल होती है जिनके सपनों में जान होती है। मंजिल उन्हीं को हासिल होती है जिनके सपनों में जान होती है। पंख से कुछ नहीं होता दोस्तों, हौसलों से उड़ान होती है। हमारे आज के मेहमान भी ऐसे ही हौसलों से सराबोर हैं, जिनका नाम है डॉक्टर रवि कुमार गोयल। छोटे से गांव से ही इन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा ली। उसके बाद अलवर से अपनी ग्रेजुएशन करके इन्होंने एक छोटी सी प्राइवेट कंपनी में जॉब भी की। लेकिन कहते हैं ना कि जिनकी मंजिलें बहुत ऊंचाइयों तक होती है वो कभी रुकते नहीं हैं, हमेशा आगे बढ़ते रहते हैं। तो फिर से इन्होंने पढ़ने का मानस बनाया और अलवर से ही अपनी एमएससी की डिग्री ली। उसके बाद जयपुर से पीएचडी करते हुए अपनी आरएएस की तैयारी की और अपने दूसरे प्रयास में पिचानवीं रैंक हासिल करके आज राजस्थान लेखा सेवा में वरिष्ठ लेखा अधिकारी के पद पर कार्यरत हैं। लेकिन जब सोचा हो और मेहनत भी पूरी की हो और मन चाहा कुछ नहीं मिलता तो कहते हैं ना कि सेटिस्फेक्शन तभी मिलता है जब अपने मन का मिल जाए, चाहे वो कुछ भी हो। तो अपने मन का फील नहीं मिलने पर इन्होंने अपना अंतिम और आखिरी प्रयास किया 2018 में और सातवीं रैंक हासिल की आरएएस परीक्षा में। आइए जानते हैं रवि से कि इनका आज तक का सफर कैसा रहा। DD RAJASTHAN की पूरी टीम की तरफ से आपको बहुत सारी बधाइयाँ।
Thank you शिखा। अ, मैं जैसे कि आपने बताया बहुत ही साधारण परिवार से हूँ। मेरा जन्म ग्राम मौजपुर में हुआ था। अलवर ज़िले की तहसील लक्ष्मणगढ़ में ये गांव है और दसवीं तक की शिक्षा है वो मैंने ग्रामीण पृष्ठभूमि में ही की। उसके बाद ग्यारहवीं से बारहवीं की शिक्षा मैंने सरकारी स्कूल में अलवर से की और मेरा ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन मैंने बायोटेक्नोलॉजी से अलवर से ही किया था। एंड then मैंने अपनी जो डॉक्टरेट की डिग्री है जयपुर में यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान से department of botany and department of zoology दोनों से की और मेरा सब्जेक्ट स्पेशलाइजेशन इकोटॉक्सिकोलॉजी में रहा है।
बचपन वैसे तो बहुत ही मज़ेदार होता है, किसी का भी हो, लेकिन अगर गांव का होता है तो उसका कहना ही क्या, क्योंकि एकदम खुली जगह होती है, पेड़ पौधे सब मिलते हैं। कैसा आपका बचपन रहा है?
ग्रामीण पृष्ठभूमि में जो बचपन होता है बहुत ही साधारण सा होता है। ग्रामीण पृष्ठभूमि में गाँव के बच्चे जैसे करते हैं कि गिल्ली डंडा खेलना, कंची खेलना, स्कूल से बंक मार के कुछ भी करने चले जाना, इसी तरीके से मेरा बचपन रहा है। मेरे बचपन में मैं, क्योंकि मैं बनिए का बेटा था तो मैं अपने पिताजी के साथ, दादाजी के साथ परचूनी की दुकान भी करता था और मेरा स्कूल से ज़्यादा ध्यान परचूनी की दुकान पे ही रहता था। तो वो एक टफ समय था मेरे लिए। उस समय मैं शिक्षा की तरफ कम आकर्षित होके बाकी सब चीज़ों में अच्छे से अपना काम चलाता था।
आपने कहा कि स्कूल से ज़्यादा ध्यान आप दुकान पर देते थे और बच्चा बचपन को कभी नहीं छोड़ता, तो किस तरह से अपने खेलकूद के लिए टाइम निकालते थे?
इसमें मैं कहना चाहूँगा कि क्योंकि आ, मैं बहुत बहुत ज़्यादा शरारती बच्चा नहीं था। जब भी समय मिलता था तो मैं वीकेंड्स पे या फिर स्कूल से बंक करके या स्कूल के टाइम पे बच्चों के साथ खेलना, कूदना और जो भी क्रिएटिव एक्टिविटीज़ होते हैं उनमें पार्टिसिपेट करके अपने इंटरेस्ट को मेंटेन किया करता था।
मतलब स्कूल इन्होंने भी बंक किए हैं। <laughs> आपने बताया कि हायर स्टडीज़ आपने अलवर से की हैं और ट्वेल्थ, इलेवन ट्वेल्थ आपने अपने मौजपुर से ही की थी।
जी। नहीं, इलेवन ट्वेल्थ मैंने अलवर से ही की है और दसवीं के बाद ही मैं सबसे पहली बार घर से बाहर निकला था। इलेवन ट्वेल्थ में मैंने गवर्नमेंट स्कूल है उसमें एडमिशन लिया था इलेवन ट्वेल्थ में और then graduation and post graduation एक प्राइवेट कॉलेज है, मैंने वहीं से अपनी ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन को पूरा किया है।
दुकान छूट गई, घर छूट गया, कोई टोकने वाला नहीं था, तो एक बार बाहर निकलते ही आपको कैसा लगा? एकदम पूरा खुला आपके पास में फील्ड था, बहुत सारे दोस्त थे।
जब मैं पहली बार घर से बाहर निकला था तो वो एक ट्रांजिशन टाइम था, क्योंकि मेरे पास बहुत अपॉर्चुनिटी थी कि मैं रास्ता भटक सकता हूँ। उस वक्त मेरे को ये नहीं था कि आ, मेरे को अच्छे गोल्स अचीव करने हैं, बस सिर्फ पढ़ने के लिए मैं घर से बाहर आ गया था। उस वक्त सबसे ज़्यादा जो स्ट्रिक्टनेस थी वो मेरी दीदी की थी। दीदी मेरे साथ हमेशा रहती थी, तो दीदी वो मेरे को पढ़ाई में खर्चा भी चलाती थी और साथ में जो भी था ट्यूशन कराना, ये सब काम मेरी दीदी का इसमें इम्पोर्टेंट रोल था।
मतलब दीदी आपकी सबसे बड़ी सपोर्टिव रही हैं स्टडीज़ में।
जी जी शिखा।
तो दीदी से ज़्यादा डरते थे या मम्मी पापा से?
ऑब्वियसली पापा से ज़्यादा डर लगता था क्योंकि पापा बहुत पिटाई बनाते थे बचपन में और बाकी स्कूल में मैंने बहुत पिटाई खाती थी, पर दीदी से एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी हो जाती थी क्योंकि दीदी आपके साथ हमेशा सपोर्टिव रोल आपको प्ले करती थी।
कभी कोई ऐसी शरारत आपको याद है कि बहुत बड़ी शरारत मैंने कर दी?
ऐसा तो कोई उदाहरण मेरे को याद नहीं है, पर जब भी मैं स्कूल जाता था और स्कूल के बाद दुकान नहीं आता था या मैं कहीं बंक कर लेता था तो मेरी पिटाई या तो पापा बनाते थे या स्कूल के हेडमास्टर से द्वारा मेरी डेली लगभग पिटाई की जाती थी।
<laughs> चलिए, पिताजी के बारे में आपने बता दिया कि काफ़ी स्ट्रिक्ट रहे हैं। माँ कैसी हैं आपकी?
मैं, मेरी सफलता में जो सबसे ज़्यादा श्रेय है वो माँ का है। माँ और पिताजी ने बहुत स्ट्रगल किया था। माँ मेरी पढ़ाई में सिलाई करती थी बचपन में, तो सिलाई से वो मेरा खर्चा चलाती थी और हम भाई बहन हैं उन सबकी पढ़ाई में बहुत इम्पोर्टेंट भूमिका उन्होंने निभाई थी। माँ की आंखों में हमेशा लगता है कि वो चाहती थी कि हम लोग आगे पढ़ें। उन्होंने कभी ऐसा बोला नहीं था, लेकिन वो इमोशंस मुझे हमेशा से फील हो जाते थे। तो मैं हमेशा से यही चाहता था कि कभी भी ना तो माँ की आंखों में आंसू आने देने हैं या फिर मुझे बस आगे करना है, बस सम्मान उनको दिलाना है।
बिल्कुल, कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं कि शब्दों की ज़रूरत नहीं होती, बिना कहे ही बहुत कुछ हम सुन लेते हैं और समझ जाते हैं। बायो आपके पास में थी, ट्वेल्थ में आपने ट्यूशन वगैरह भी नहीं किया और ऐसा माहौल भी आपके पास में नहीं रहा, तो किस तरह से आपने अपनी ट्वेल्थ को, क्योंकि अच्छी परसेंटेज आपकी आई थी।
ट्वेल्थ में, इलेवन ट्वेल्थ में गवर्नमेंट स्कूल में था और उस समय गवर्नमेंट स्कूल में physics, chemistry and biology technical subject थे। बहुत अच्छे टीचर्स वहाँ पे नहीं थे, ऑल्दो क्योंकि वहाँ पे स्टूडेंट्स रेगुलर नहीं आते थे तो बंक हम लोग भी कर लेते थे। इसमें जो इम्पोर्टेंट भूमिका थी वो मेरी दीदी ने की थी और जो भी था वो मुझे पढ़ाया करती थी और स्ट्रिक्टली उन्होंने मेरे को आगे बढ़ाया।
परिवार में दीदी, मम्मी, पापा कौन-कौन है और?
मेरे परिवार में चार भाई बहन हैं। मैं तीसरे नंबर पर हूँ। मेरे से दोनों बड़ी दीदियाँ हैं, दोनों दीदी टीचर हैं, इसीलिए वो स्ट्रिक्टनेस की वजह से आज वो टीचर भी बन पाई। तीसरे मैं हूँ और उसके बाद मेरा छोटा भाई है, वो भी अभी पढ़ाई कर रहा है।
चलिए, आपसे छोटा भी एक भाई है और जब सबका रौब आपके ऊपर रहा तो आप भी उसके ऊपर रौब थोड़ा दिखाते होंगे और उसे गाइड करते होंगे।
डेफिनेटली।
वैसे आपको गाइडेंस कहाँ से मिली?
uh, मैं जब ट्वेल्थ के बाद मैं ग्रेजुएशन कर रहा था, ग्रेजुएशन के बाद मैं पोस्ट ग्रेजुएट करने uh, मैंने अलवर से ही पोस्ट ग्रेजुएशन की। उस समय फर्स्ट टाइम मैं इंटर्नशिप के लिए uh, जोधपुर गया था। जोधपुर में मुझे अच्छे मेंटर मिले, professor K V Singh and professor Madhubala Singh. ICMR की एक बहुत अच्छी लेबोरेटरी है, डेजर्ट मेडिसिन रिसर्च सेंटर। वहाँ पे मैंने फर्स्ट टाइम सिक्स मंथ का रिसर्च प्रोजेक्ट किया, तो उन लोगों ने मेरे को मोरली सपोर्ट किया और उन्होंने बोला कि आपको अच्छी काबिलियत है, आपको अच्छा कुछ पढ़ाई करना चाहिए। तो मैं वहाँ से कहीं ना कहीं मेरे को इंस्पिरेशन मिली। इनिशियल इंस्पिरेशन मुझे कुछ और बनने की थी, लेकिन जर्नी में मेरे गोल्स एंड टारगेट चेंज होते रहे और मैं आज इस मुकाम तक यहाँ पे पहुँचा।
कभी मेडिकल लाइन में नहीं जाने की सोची, पीएमटी फाइव नहीं किया?
हाँ, मैंने बोला कि जैसा मैं इनिशियल लेवल पे बहुत अच्छा स्टूडेंट नहीं था, मुझे अपॉर्चुनिटी मिलती गई, मैं बढ़ता रहा। नॉर्मल फैमिली में हम लोग जब छोटे होते हैं तो हम इंस्पायर्ड होते हैं कि हम किसी को देख के अपने सब्जेक्ट चूज करते हैं। तो ट्वेल्थ के टाइम पे मेरे कज़न्स थे, वो तीन साल कोटा थे और उनको डॉक्टरेट की डिग्री, डॉक्टर नहीं बन पा रहे थे, पीएमटी में उनका एडमिशन नहीं हो पा रहा था। मेरी एक कज़न थी, मुझसे जस्ट एक साल सीनियर थी, तो वो भी पीएमटी में एडमिशन नहीं ले पा रही थी। मुझे ऐसा लगा कि मैं पीएमटी करता हूँ तो शायद मेरे अंदर ये काबिलियत नहीं है, मैं कर पाऊँगा। तो मैं सिर्फ एक डर की वजह से वो आगे नहीं कर पाया। वो बाद में मुझे रिग्रेट हुआ कि आ, मैं शायद कर सकता था। तो उस समय मैं जो जो इम्पोर्टेंट डिसीजंस होते हैं लाइफ में, वो लैक ऑफ गाइडेंस की वजह से शायद नहीं ले पाया।
अदरवाइज आप पीएमटी फाइट करते हो और आज कहीं और आपकी मंजिल होती।
डेफिनेटली मैं एक बार ट्राई तो करता।
ग्रेजुएशन के बाद में आपने जॉब भी की।
जी, ग्रेजुएशन मैंने अपनी ग्रेजुएशन बीएससी इन बायोटेक्नोलॉजी में की। जैसे कि मैंने बताया कि मैंने पीएमटी नहीं दिया, नॉर्मली ट्वेल्थ के बाद बी फार्मा करते हैं, वो भी मैंने नहीं किया, तो मैंने बीएससी इन बायोटेक्नोलॉजी में एडमिशन ले लिया। मेरे लिए, मैं गांव से आया था तो मुझे बहुत ऐसा लगा कि मैं शायद बीएससी इन बायोटेक्नोलॉजी के बाद बहुत अच्छी जॉब मैं गेन कर लूँगा। आफ्टर बीएससी इन बायोटेक्नोलॉजी मेरा कोई जॉब अपॉर्चुनिटी मुझे नहीं मिली, तो अलवर में ही एक लोकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में मैंने काम शुरू किया और लगभग पाँच हज़ार रुपये में मैंने दो महीने वहाँ पे काम किए, काम भी किया।
तो जब आपने पहली बार जॉब की तो एक सेटिस्फेक्शन आया होगा कि हाँ मैं कमाने लगा हूँ और थोड़ा सा बड़ा हो गया हूँ, ऐसा आपको फील हुआ?
एक जनरल पर्सपेक्टिव यही होता है कि जब भी हमें पैसे, हमारे पास अर्न मनी आती है तो हमें अच्छा लगता है, लेकिन जब वो आपको आपके जो एस्पिरेशंस हैं उसको सेटिस्फाई नहीं कर पाती है तो आप उसके लिए डेफिनेटली आगे प्रयास करते हो। तो मैंने जब भी दो महीने यहाँ पे काम किया था, उसके बाद मुझे ये फील हुआ कि जिसके लिए मैं जर्नी शुरू किया था वो शायद अभी अचीव नहीं हुई है। तो मैंने अपने पापा को बोल के ये कहा कि मैं आगे भी पढ़ना चाहता हूँ, तो पापा ने मेरे को पीजी के लिए अलवर में ही एडमिशन दिला दिया था।
ना, मेरी मंजिल ये नहीं है, यहाँ मुझे पाँच हज़ार की जॉब पे नहीं रुकना है और आगे बढ़ते चलना है, तो रुकना नहीं है।
शायद एक यही झील रही थी कि मैं छोटे से गांव से निकल के कंपटीशन फाइट करता रहा या फिर जैसे भी आगे गया मैं उनको करके आज यहाँ तक पहुँच पाया।
एमएससी आपने की और एमएससी के बाद आपने कहा कि आप जोधपुर भी गए थे इंटर्नशिप के लिए, तो वहाँ पर आपका फ्रेंड सर्किल बना होगा, वहाँ पर आपको थोड़ा सा और स्कोप मिला होगा।
जब मैं पीजी कर रहा था तो पीजी फाइनल ईयर में सिक्स मंथ्स के एक इंटर्नशिप रिसर्च प्रोजेक्ट था, उसके लिए मैं जोधपुर गया।
जोधपुर में गया तो मेरे को वहाँ पे बहुत अच्छे फ्रेंड्स भी मिले, मेरे को एक्सपोजर हुआ, वहाँ पे बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी थी। मैं एक इंडियन रिसर्च लेबोरेटरी में काम कर रहा था, मेरे पास अच्छे मेंटर्स थे। तो उस वक्त मैं वहाँ पे वर्किंग करके मैं इंस्पायर्ड हुआ कि मुझे आगे इधर साइंस के फील्ड में जाना है और एक अच्छा साइंटिस्ट बनना है, प्रोफेसर बनना है। और वहाँ से मेरी जर्नी सिर्फ उसी दिशा में आगे बढ़ती गई।
तो उसके बाद आप जयपुर आए और जयपुर से आपने पीएचडी की।
पीजी करने के बाद फाइनल ईयर हुआ और उसके बाद जो भी साइंटिस्ट बनना है या प्रोफेसर बनना है उसकी दिशा में जो एग्ज़ाम्स होते हैं वो मैंने अप्लाई किया। मैं दिल्ली से नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट के एग्ज़ाम्स की तैयारी की। गेट का एग्ज़ाम मैंने उस वक्त अपीयर किया। जूनियर रिसर्च फेलोशिप के exams UGC, CSIR, ICMR and DBT के द्वारा कंडक्ट कराए जाते हैं, वो सारे एग्ज़ाम्स मैंने अपीयर किए। और फॉर्चुनेटली तीन से चार महीने में मेरे सारे एग्ज़ाम्स निकलने लगे और one of the best laboratories जो भी इंडिया में है वो मुझे पीएचडी के लिए असाइन करने को रेडी थी।
पीएचडी के बाद अधिकतर सब यही सोचते हैं कि लेक्चरशिप में जाना है, तो आपने कभी इसके लिए नहीं सोचा कि नहीं मुझे लेक्चरशिप ही करनी है?
uh, मैं लेक्चररशिप, प्रोफेसरशिप एंड साइंटिस्ट के लिए बहुत ज़्यादा विलिंग था और मैं कंसिस्टेंटली उसके लिए एफर्ट करता गया। बट that time जो मेरे को फील हुआ वो अपॉर्चुनिटी शायद यहाँ क्रिएट नहीं हो पा रही थी। और जब मैं पीएचडी में एडमिशन लिया था तो मुझे ये कहीं ना कहीं लैक ऑफ सिक्योरिटी फील होने लगी। तो मुझे अपनी लाइफ में सिक्योरिटी को इनबिल्ट करने के लिए अदर कंपटीशन एग्ज़ाम्स देना मैंने बिगिन कर दिया था।
काफ़ी सारे एग्ज़ाम्स आपने दिए, पास भी किए, लेकिन आपने उन्हें ज्वाइन नहीं किया।
जी।
कब आपने डिसाइड किया कि मुझे राजस्थान प्रशासनिक सेवाओं में ही जाना है?
जब मैं डॉक्टरेट कर रहा था तब मेरे प्रोफेसर हैं professor K P Sharma and professor Subhashini Sharma. वो बहुत अच्छे रिनाउंस प्रोफेसर हैं राजस्थान यूनिवर्सिटी में, एमेरिटस प्रोफेसर हैं और उनका बहुत अच्छा एक्सपीरियंस भी रहा था। तो वो मुझे एज ए मेंटर गाइड करते थे। तो उन्होंने वहाँ पे बोला कि उनकी लाइफ में वो लोग जो भी रिसर्च किए उसको सोसाइटी तक, पीपल तक वो कनेक्ट नहीं कर पाए। तो मैं हमेशा से चाहता था कि मैं जो भी करूँ वो सोसाइटी तक या पीपल तक मैं डायरेक्ट कनेक्शंस फील करूँ। तो रिसर्च करते वक्त मैं सिर्फ लेबोरेटरीज में ही काम कर पा रहा था, मैं डायरेक्ट पब्लिक से कनेक्ट नहीं हो पा रहा था। तो उस वक्त मैंने सोचा कि मुझे भारतीय प्रशासनिक सेवा या राजस्थान प्रशासनिक सेवा के लिए अपने एग्ज़ाम्स देने चाहिए और इसके लिए प्रयास करना चाहिए।
इस तरह से आपने योजना बनाई और हासिल किया मंजिल को?
प्रारंभिक में जब मैंने अपने गोल्स डिसाइड किए थे तब मेरे पास कोई योजना नहीं थी, मेरे पास सिर्फ गोल था।
और जैसे जैसे मैं आगे बढ़ता रहा मेरे पास योजनाएँ अच्छी होती रही। इनिशियल लेवल पे जब मैं पीएचडी कर रहा था तो मैं nine thirty to six o'clock अपनी लेबोरेटरी में रिसर्च वर्क के लिए वहाँ पे देता था। तो जो भी टाइम मेरे को मिलता था मैं उसमें अपने एफर्ट्स, एक जो भी बेसिक्स होते हैं उनको तैयार करता रहा। चार से पाँच घंटे स्टडी ही मैं कर पाता था और लॉन्ग टर्म प्लान बना के मैं उसको अचीव करने के लिए कोशिश किया।
दूसरे ही प्रयास में पिचानवे रैंक हासिल भी कर ली थी और आपने जॉब भी ज्वाइन कर लिया, लेकिन ऐसी कौन सी फील्ड थी जिसमें आप जाना चाहते थे और आपने एक प्रयास और किया?
आर ए एस के एग्ज़ाम में मेरा तीसरा प्रयास था। प्रारंभिक जब मैंने अपने गोल्स डिसाइड किए थे आर ए एस 2013 का एग्ज़ाम के लिए, तब मुझे 870वीं रैंक हासिल की। उस वक्त मुझे एहसास हुआ कि मैं ज़्यादा दूर नहीं हूँ मंजिल से, मेरे अंदर काबिलियत है, मैं अच्छा और कर सकता हूँ। फिर मैंने थोड़ी और मेहनत करके दोबारा आर एस 2016 का एग्ज़ाम दिया और उसमें मुझे पचानवेवीं रैंक हासिल हुई। उस समय मुझे राजस्थान लेखा सेवा का पद मिला और वर्तमान में मैं अभी लेखाधिकारी, वरिष्ठ लेखाधिकारी के पद विरुद्ध भिवाड़ी इंटीग्रेटेड विकास प्राधिकरण में कार्यरत भी हूँ। लेकिन जब मैं ये काम कर रहा था तो मुझे फील नहीं हुआ कि मैं जिस मंजिल के लिए शुरू किया था वो मुझे अभी हासिल हुई है। तो मैंने एक अंतिम और आखिरी प्रयास किया आर एस 2018 में और अपनी पूरी मेहनत के साथ मैंने वो अपने जितने भी एफर्ट्स हैं वो पूरे किए और लास्ट में आ, मुझे ये रैंक भी हासिल हुई।
आरएएस की प्रिपरेशन करने से लेकर एग्ज़ाम पास आउट करने तक कहते हैं कि कोई ना कोई एक साथ ज़रूर होता है, हमेशा हमें प्रेरणा देता रहता है। ऐसा कौन रहा आपके साथ?
पेरेंट्स का साथ हमेशा रहा इस पूरी जर्नी में। उन्होंने कभी भी मेरे को डिस्ट्रैक्ट और डिरेल होने के लिए नहीं बोला। वो हमेशा सपोर्टिव रहे, किसी भी तरीके का प्रेशर उन्होंने मेरे पे नहीं किया। वो ज़रूर चिंतित ज़रूर रहा करते थे कि यदि ये एग्ज़ाम ये पास नहीं कर पाता है तो ये आगे क्या करेगा। तो एक इंस्पिरेशन भी थी, एक डर भी था, एक कॉम्बिनेशन था, मतलब जो मैं जिसको लेके आगे बढ़ता भी रहा।
कहीं आपको ये डर तो नहीं लगा कि अक्सर होता है कि फैमिली बिजनेस अगर होता है, बेटा कुछ नहीं कर पाए तो ये बिजनेस ज्वाइन कर लेना?
बिल्कुल सही कहा आपने शिखा। परिस्थितियाँ शायद मुझे ऐसे लगता है आज मैं यहाँ इस सफलता में यहाँ तक आ पाया हूँ तो मेरी परिस्थितियों की वजह से आ पाया। यदि मेरे पापा के पास या फैमिली में अच्छा बिजनेस होता तो डेफिनेटली एक बिजनेसमैन की तरह मैं वहाँ पे कोई बिजनेस ज्वाइन करता।
बिजनेसमैन का अलग रोल है और आप जिस सेवा में अभी आए हैं बिल्कुल एक अलग रोल है। यहाँ पर आपको समाज के लिए काम करना है, लोगों के लिए काम करना है।
जी।
समाज में कई ऐसी चीज़ें होती हैं, हम सोचते हैं कि ये एक बुराई की तरह है या कमी हमारे समाज की, इसे दूर ज़रूर करना चाहिए।
मैं सिर्फ यही कहूँगा कि समाज में यदि यदि किसी सेक्टर में सबसे ज़्यादा काम करना चाहिए, हमें महिलाओं को सशक्त करना चाहिए और उनकी जो महत्वपूर्ण भूमिका है उसको हमें समझकर उसमें आगे भागीदार बनना चाहिए।
वास्तव में कहा जाए तो जहाँ महिला सशक्त होती है, परिवार और समाज अपने आप से विकास की ओर बढ़ता चला जाता है। आपने कहा दीदी का बहुत ज़्यादा सपोर्ट रहा, आपने बार बार ये जिक्र किया है। दीदी से डर भी आपको लगा है?
डेफिनेटली दीदी से डर रहा है, दीदी से क्योंकि मैं भाई था तो लड़ाई भी मैंने बहुत की है। बहुत स्वाभाविक सा है, भाई बहन होते हैं, लड़ते हैं, लेकिन मैं दीदी का इसलिए कह रहा हूँ कि जब मैं पढ़ाई कर रहा था वो किसी प्राइवेट स्कूल में पढ़ाती थी, उससे जो अर्निंग होती थी वो उससे हम ट्यूशन्स पढ़ते थे, उससे हम फीस डिपॉजिट करते थे। मेरे से जस्ट बड़ी दीदी है, उनकी गवर्नमेंट स्कूल में दिल्ली में जॉब लग गई थी, उससे मैं अपने पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट कर पाया। वो मेरी लाइफ के लिए वो टू इयर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे और उसी से मैं एक साल दिल्ली में उस वक्त नेट, गेट एंड जेआरएफ के एग्ज़ाम्स भी क्वालिफाई कर पाया। तो मेरे लिए तो अपनी दीदियों का रोल बहुत इम्पोर्टेंट है।
आपने जब ये एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लिए थे तो ज्वाइन क्यों नहीं किया?
मैंने मैं आपको एक उदाहरण से समझाता हूँ कि जब मेरे को जेआरएफ का एग्ज़ाम क्वालिफाई हो गया था तो मैंने उस वक्त कई सारे कंपटीशन एग्ज़ाम और भी दिए थे एडमिशन्स के लिए, चाहे वो आईआईटी दिल्ली हो, आईआईटी रुड़की हो, आईआईएससी बेंगलोर हो या फिर सीसीएमबी हैदराबाद हो। ये सारी जगह मेरे एग्ज़ाम्स पास हो गए थे, मुझे पीएचडी के लिए एडमिशन्स मिल रहे थे। और एक एक और एग्ज़ाम था आईजीआईबी दिल्ली, जो अभी कोरोना के लिए डीएनए सीक्वेंसिंग लैब है। वहाँ पे जब मैं बैठा हुआ था तो मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि शायद मैं एक ऐसे वर्क के लिए ज़्यादा बना हूँ कि जो मैं सोसाइटी को कनेक्ट कर पाऊँ, क्योंकि मैं जोधपुर में सिक्स मंथ रिसर्च काम करके आ चुका था। तो मुझे लगा कि शायद मैं रिसर्च में अपने आप को एक कन्फाइंड ही रख पाऊँगा। रिसर्च एक बहुत अच्छा फील्ड है, लेकिन शायद मैं उसे ज़्यादा करना चाह रहा था, इसलिए मैं अपने उस फील्ड को चेंज करके पैरेलल उस जर्नी को भी मैंने बिगिन किया।
लाइफ में आपने काफ़ी ज़्यादा एग्ज़ाम्स भी दिए, पास आउट भी किए हैं और काफ़ी अच्छी स्टडीज़ भी की हैं, लेकिन अगर पूरी लाइफ को देखा जाए तो कोई इंटरेस्टिंग पार्ट आपको लगता है कि हाँ ये पार्ट या ये बात मेरी लाइफ में काफ़ी इंटरेस्टिंग है?
इंटरेस्टिंग बात इसमें ये रहा है कि यदि मेरे एकेडमिक्स आप देखें तो उसमें एक चीज़ रियलाइज़ होती है कि जैसे जैसे मैं आगे बढ़ता गया, मेरे एक्सपोजर अच्छे मिले, मैं अपनी ग्रोथ को अचीव करता गया। टेंथ में जब मैं बिल्कुल गांव रहता था तो मेरे को 66 परसेंटेज मार्क्स मिले थे और डेफिनेट धीरे धीरे जब मैं आगे बढ़ा तो मेरे परसेंटेजेस बढ़ते रहे। इसी तरीके से आर ए एस एग्ज़ाम में भी तीन बार मैंने प्रयास किया। फर्स्ट टाइम मेरे को थ्री डिजिट रैंक मिली, उसके बाद दोबारा मैंने कोशिश की, देन मुझे टू डिजिट रैंक मिली, एंड then जब मैंने अंतिम प्रयास किया तो भगवान की कृपा से मेरे को अपने गोल के साथ सिंगल डिजिट रैंक भी मिली और मेरा गोल भी अचीव हो गया।
आप प्रयास करते रहो तो सफलता आपको ज़रूर मिलती है, जैसे आपको उत्तरोत्तर प्रगति मिलती चली गई।
जी।
लेकिन कभी अगर लाइफ में पीछे मुड़ने का मौका मिले और आपसे कहा जाए कि आपके पास ये एक टाइम है, आप लाइफ में एक चीज़ को चेंज कर सकते हैं, अंडू जिसे कह सकते हैं कि हाँ हम अंडू कर सकते हैं, कोई गलती ऐसी की हो।
मैं मेरी लाइफ में कुछ गलतियाँ जो महसूस करता था अपने चयन से पहले, वो था कि बारहवीं के बाद मैंने अपने सब्जेक्ट का चयन किया बीएससी इन बायोटेक्नोलॉजी। उस समय बीएससी इन बायोटेक्नोलॉजी में भारत में एक इतना अच्छा स्कोप नहीं था। देन फिर मैंने पीजी इन बायोटेक्नोलॉजी किया और मैं जब पीजी के बाद नेट भी क्वालिफाई हुआ तो मैं लेक्चररशिप के लिए जस्ट इसलिए अप्लाई नहीं कर पा रहा था क्योंकि यहाँ पे बायोटेक्नोलॉजी के लिए रिक्रूटमेंट नहीं थी। सेम लाइक मैं इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज का एग्ज़ाम भी नहीं दे पा रहा था क्योंकि बीएससी इन बायोटेक्नोलॉजी को यूपीएससी में एडमिट नहीं किया हुआ था। तो ये कि जो गलती है वो मैं सबसे ज़्यादा उसको महसूस करता हूँ कि और एक आम बच्चा होता है उसके लिए भी इम्पोर्टेंट होता है कि दसवीं के बाद, बारहवीं के बाद और ग्रेजुएशन के बाद जो डिसीजंस होते हैं वो उनको थॉटफुल डिसीजंस लेने चाहिए।
मतलब सब्जेक्ट लेना आपका बेस होता है, आप क्या सब्जेक्ट लेते हैं उसके बाद क्या एग्ज़ाम्स आप अपीयर कर पाएंगे। तो वो सब्जेक्ट जो आपने लिया वहाँ पर आपसे थोड़ी सी चूक हुई कि इसकी जगह कोई और सब्जेक्ट लेते तो शायद आपका जो फ्यूचर है वो किसी और दिशा में होता।
शायद मेरी जर्नी कम हो सकती थी, मुझे इतने साल का स्ट्रगल कम करना पड़ सकता था, मैं अल्टरनेटिव फील्ड्स सर्च कर सकता था। ये शायद मेरे से गलती रही थी।
जब पढ़ाई कर रहे होते हैं तो सिटिंग्स काफ़ी देनी पड़ती है, घंटों घंटों बैठ के पढ़ना होता है और एक टाइम पीरियड के बाद में हम थोड़ा बर्डन भी फील करते हैं कि अब थोड़ा सा रिलैक्स करने की ज़रूरत है। उस वक्त आप कैसे रिलैक्स होते हैं?
मैं पढ़ाई बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टिव नहीं करता था, मैं सिर्फ चार से पाँच घंटे रेगुलर ही पढ़ पाता था। तो मैं ब्रेक्स में पढ़ाई करता था और ब्रेक्स के टाइम पे या तो मैं गाने सुनता था या फिर अ, मैं वेब सीरीज़ देख लेता था या डायरी राइटिंग मुझे पसंद थी, मैं कुछ कुछ लिखता भी रहता था। तो ये मेरे लिए इंटरेस्टिंग रहता था, एक मोमेंटम मैं वहाँ पे मेंटेन कर पाता था।
लिखते थे आप तो किस तरह का लिखते थे?
अपनी लाइफ के बारे में अपना रूटीन मैं सिर्फ कभी कभी लिख लिया करता था कि लाइफ में क्या चल रहा है, किस तरीके की चीज़ें मैं पाता हूँ, जो बातें मैं कहीं और नहीं बोल पाता था वो मैं लिख के अपनी डायरी में लिख लिया करता था।
आप सेल्फ गाइडेड रहे, आपने अपने आप को बहुत जाना है, अपनी लाइफ के बारे में आपने डिसीजंस खुद लिए हैं। तो लाइफ में अभी कहते हैं ना कि एक मंजिल हम पा लेते हैं एक टारगेट के बाद हम दूसरा और कुछ अच्छा करने की सोचते हैं। तो लाइफ में आगे की आपकी क्या प्लानिंग्स हैं?
मैं आगे जैसे कि अभी राजस्थान लेखा सेवा में हूँ, बाद में मैं राजस्थान प्रशासनिक सेवा में अपनी सेवाओं का निर्वहन करने वाला हूँ। मैं सिर्फ यही चाहूँगा कि जो भी समाज में लोग हैं, समाज की जो स्थितियाँ हैं, उनमें मैं उच्च स्तर में अच्छा लाने में उसमें प्रयासरत रहूँ। जो भी गैप्स हैं जो सोसाइटी को गवर्नमेंट से दूर दूरी बनाते हैं, उन गैप्स को कम करें और जो पब्लिक ऑफिस होता है, वो ऑफिस ऑफ पब्लिक ट्रस्ट होता है, उसको मैं मेंटेन कर पाऊँ।
बहुत सारे ऐसे व्यूअर्स हैं जो आगे अपनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, किसी ना किसी मंजिल को हासिल करना चाहते हैं, उनके लिए कुछ टिप्स।
मैं उनके लिए सिर्फ यही कहना चाहूँगा, वो अपने एग्ज़ाम्स के लिए ऑब्जेक्टिव रहें, डिटरमाइंड रहें। राजस्थान में एग्ज़ाम्स इंटरमिटेंट तरीके से होती हैं, तो आप स्पेसिफिकली टारगेटेड रहें और पेशेंस के साथ, हार्डवर्क के साथ एंड डिटर्मिनेशन के साथ अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करें।
रवि जी, आपके आगे वाले जीवन के लिए आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। रवि जी के लिए मैं चंद पंक्तियां कहना चाहूंगी। डर मुझे भी लगा फासला देखकर, डर मुझे भी लगा फासला देखकर, पर मैं बढ़ता गया रास्ता देखकर। मंजिलें खुद ब खुद मेरे नज़दीक आती गईं मेरा हौसला देखकर। ऐसे ही अपने हौसलों को बुलंद रखें, अपनी मंजिल तक आप ज़रूर पहुंच जाएंगे। रवि जी, आप इस प्रोग्राम में आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।